हेलो गाइज, मैं हूं पप्पू और आज इस वीडियो में जानेंगे पेट्रोल और डीजल कैसे बनता है। तो एक एक चीज़ को बड़े ही आराम से सुनिएगा। होता क्या है कि समुद्र में रहने वाले जीव और स्थल पर रहने वाले जीव, समुद्र में रहने वाले जीव मछली, केकड़ा, मेढक, मगरमच्छ, बहुत सारे चीज़, और स्थल पर रहने वाले जीव हम, आप, गाय, भैंस, बकरी, हाथी, शेर, बहुत सारे जंतु, ये सारे के सारे जंतु बाढ़ और भूकंप के कारण मारे गए। मारे गए तो ये धीरे धीरे मिट्टी के अंदर दब गए। जब मिट्टी के अंदर दब गए तो करोड़ों सालों तक इनको ना वायु नहीं मिला। वायु वायु नहीं मिला तो अधिक गर्मी और अधिक दबाव के कारण ये धीरे धीरे पेट्रोल और डीजल में बन गए, यानी धीरे धीरे पेट्रोल और डीजल में ये बदल गए। तो आसानी से मैंने यहाँ पर लिखा क्या है, देखिए कि समुद्र में रहने वाले जीव तथा स्थल पर रहने वाले जीव, सारे के सारे जीव मिट्टी के अंदर दब गए थे। लाखों करोड़ों वर्षों तक वायु यानी हवा न मिलने के कारण अधिक गर्मी और अधिक दबाव, यानी मिट्टी के अंदर हैं, बहुत अंदर हैं तो ऊपर से मिट्टी तो दाबा ही है, तो अधिक दबाव के कारण ये धीरे धीरे पेट्रोल और डीजल में बदल गए। तो इस तरह से पेट्रोल और डीजल बनता है। I hope आप समझ गए होंगे कि पेट्रोल और डीजल कैसे बनता है। पेट्रोल और डीजल ही नहीं, बहुत सारे चीज़ बनते हैं। जैसे मैं यहाँ पर देखिए, जब ये सारे के सारे जीव जब मर जाते हैं तो अंदर से क्या क्या बनता है, पेट्रोलियम बनता है। और पेट्रोलियम में से ही अलग अलग चीज़ छांट छांट कर निकाला जाता है। पेट्रोलियम गैस निकाला जाता है, पेट्रोल निकाला जाता है, डीजल निकाला जाता है, स्नेहक तेल निकाला जाता है और पैराफिन मोम निकाला जाता है। तो बहुत सारे चीज़ बनते हैं जिनको बारी बारी से छांट छांट कर निकाला जाता है। तो इस वीडियो में हम क्या जान रहे हैं, पेट्रोल और डीजल कैसे बनता है। तो आप आसानी से याद रख लीजिएगा कि समुद्र में रहने वाले जीव और स्थल पर रहने वाले जीव, ये सारे के सारे जीव भूकंप के कारण मारे गए और मारे गए तो मिट्टी के अंदर लाखों करोड़ों सालों तक इनको हवा नहीं मिला, तो गर्मी और दबाव के कारण ये धीरे धीरे क्या में बदल गए, पेट्रोल और डीजल में। तो आप आसानी से ये याद रखिएगा, आपको नंबर मिल जाएगा। तो I hope आप इजीली समझ गए होंगे कि पेट्रोल और डीजल कैसे बनता है। अगर आपको समझ में आ गया होगा तो यार वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में।